Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। यूनिवर्सिटी की फाइनल ईयर की एग्जाम जो सितंबर में होनी थी, उनको लेकर यूजीसी की गाइडलाइन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में केस की हियरिंग आज थी, जिसमें आज डिसीजन नहीं आया है और इसकी Next hearing 18 अगस्त 2020 को होगी। हियरिंग का जो निष्कर्ष निकलता है वो स्टूडेंट के फेवर में जाता नजर आ रहा है। यह एक Good news है स्टूडेंट के लिए। ये जो आप न्यूज आर्टिकल देख रहे हैं जागरण का, इसमें लिखा है अंतिम वर्ष या सेमेस्टर की परीक्षाओं के मामले में आज हुई सुनवाई को अब मंगलवार 18 अगस्त 2020 तक के लिए टाल दिया गया है। आज हुई सुनवाई के दौरान छात्रों का पक्ष वरिष्ठ अधिवक्ता डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी ने रखा। वहीं युवा सेना की एक अन्य संबंधित मामले याचिका में वरिष्ठ अधिवक्ता शिवान श्याम दीवान ने छात्रों का पक्ष रखा। वरिष्ठ अभिवक्ता श्याम दीवान ने कहा कि 29 अप्रैल को देश भर में कोरोना मामले की संख्या ग्यारह थी, लेकिन आज लाखों में है। महामारी की स्थिति भयावह होती जा रही है, ऐसे में परीक्षाएं आयोजित कैसे की जा सकती हैं। संबंधित मामले की सुनवाई के दौरान छात्रों का पक्ष रख रहे वरिष्ठ अभिवक्ता श्याम दीवान ने कहा कि जब यूजीसी स्वयं कहता है कि ये एडवाइजरी है तो इसे स्थानीय जरूरतों के हिसाब से बदला जा सकता है। युवा सेना से याचिका पक्ष रख रहे दीवान ने कहा कि आपदा प्रबंधन अधिनियम को राज्य और केंद्र शासित प्रदेश डीएम प्रावधानों को सख्त बना सकते हैं, लेकिन इसे कमजोर नहीं कर सकते। ये यूजीसी के दिशा निर्देशों राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा पालन किए जाने के लिए एक न्यूनतम मानक की सख्त व्यवस्था है, वे इसे संकीर्ण नहीं कर सकते। अंतिम वर्ष या सेमेस्टर की परीक्षाओं के मामले की सुनवाई चल रही है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश जस्टिस अशोक भूषण की अध्यक्षता वाली खंडपीठ UGC guideline मामले की सुनवाई कर रही है। इस मामले में यूजीसी और सरकार का पक्ष सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता रख रहे हैं, जबकि छात्रों का पक्ष वरिष्ठ अभिवक्ता डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी रख रहे हैं। सुनवाई के आरंभ में उन्होंने कहा कि जब संस्थान कक्षाओं का आयोजन नहीं करवा पा रहे हैं तो परीक्षाएं कैसे आयोजित हो पाएंगे। एमएचए ने हाल ही में जारी अनलॉक थ्री में शिक्षण संस्थानों को इस अगस्त 2020 तक रखने बंद रखने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि सामान्य हालत में कोई भी परीक्षाओं के विरोध में नहीं है, हम महामारी के बीच परीक्षाओं का विरोध कर रहे हैं। डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि बिना टीचिंग के परीक्षा कैसे, यूजीसी का निर्णय तानाशाही भरा है।
तो दोस्तों, वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि हियरिंग भले ही 18 अगस्त तक टाल दी गई है, मगर केस स्टूडेंट के फेवर में जाता नजर आ रहा है, जो एक Good News है। और हमें 100% आशा है कि केस का डिसीजन स्टूडेंट के फेवर में ही होगा। इसका 18 अगस्त को जो भी डिसीजन रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। मिलते हैं नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।